बिस्मिल्लाहिर्ष्मान रहीम अससलाम वर्यक्ष्व मैंने में जक्सा सहीद वेल्कम बैक टो माई यूट्यप चैनल आज के इस लेक्षर में हम डिसक्स करने जा रहे हैं टीचिंग टेखनीक्स जो के टीचिंग टेखनीक्स जो है वह बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है फ करने वीडियो को स्किप नहीं कीज़ेगा स्टार्ट सेले करने तक जरूर देखेगा बहुत इंपॉर्टन और इंट्रस्टिंग है तो करने जो लोग चैनल पर new है चैनल को सब्सक्राब करें वीडियो को लाइक कीज़ेगा और शेयर कीज़ेगा थैंक्यू वर्यमाच तो आज के इस लेक्टर में हम डिसक्स करना जा रहे हैं टीचिंग टेक्निक्स तो फस्ट बन हम डिसक्स करेंगे टेक्निक्स जो हैं वो हैं क्या चीज़ पहले हम उसे डिफाइन करेंगे कि टीचिंग टेक्निक्स जो है बेसी करी वो एक इंटिग्रेटिड आर्गनाइजेश है जो कि include करता है जिसमें set of materials होते हैं devices होते हैं कुछ tools होते हैं और educational attitudes होते हैं जो कि teacher जो है वो use करता है ये clarify करने के लिए किसी भी idea को किसी खयाल को या फिर उसे change करने के लिए या फिर उसके किसी vague concept को जो clear ना हो वेग कहते है clear जो ना हो ठीक है यानि not clear vague का मतलब होता है move him ठीक है और in order to contribute to a better state of the educational process के educational process की state को better करने के लिए उसमें हम ये सहरे चीज़ें contribute करते हैं और इसका जो basicly aim है जो इसका मकसद है वो ये है कि वो curricula को improve किया जाए teaching methods के improvement होनी चाहिए और teacher की conditions और abilities को improve करना जो है वो इसका basic aim है basic objective है तो new age teaching techniques basically क्या है first one क्या है इसमें कुछ 4 procedures दिये हुए first one इसका ये है कि ये improve करता है attentiveness students की students की attentiveness होती है उसे improve करता है teachers जो instruction देता है different अंदाज में students उसे capture करते है उसे practice करते हैं तो ये उनकी जो attention है वो से improve करता है number two पे क्या आता है ये students की reading and writing skills are on okay third one step basically क्या है it provides freedom to express their views कि students अपने views को express करें ये students को freedom provide करता है teaching techniques ये है fourth one क्या है students start talking taking interest in studies कि students start कर देते हैं उनका जो interest है वो studies में develop होना start हो जाता है तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले जो first one हमारे पास करवाया जाता है किसी subject के साथ classroom में traditional classroom में ऐसे ही होता था ठीक है कि students को पहले classroom में समझाया जाए students पैसे वो वो से समझें और फिर जाके वो study करें independently घर पर जबके इना flipped classroom flipped classroom में क्या होता है students पहले learn करते है about the subject on their own ठीक है अब इसकी पहले लें कि बड़ी classes students के साथ sometimes ऐसा होता है कि teachers assignments दे देते हैं कि आपने यह assignment बना कि आनि यह students study करते है और अगर कोई issue है तो वो teachers से जाकर discuss करेंगे then come to the classroom to resolve questions and practice with a collaborative project or another activity that fits the scope of the subject ठीक है तो उसके बाद यह जी से होती है यह method जो है basically यह help करता है students के students की help करता है ताकि वो एक active role play करें उनके अंदर जो है more autonomy जो है वो develop करने के लिए learning के लिए यह student की help करता है instead of relying on the teacher to introduce them to the subject and do all the heavy lifting for them इसमें क्या होता है कि students become their own teachers कि students सबसे पहले खुदी करेंगे फिर उनके पास जो उन्हें किसी issue का सामना करना आ रहा है तब जाकि classroom में discuss करेंगे ठीक है अब यह traditional और flipped classroom की एक picture दिखाएगी है traditional में देखे टीचर जो अब instruct कर रहा है ठीक है teacher instructs at school जबके flipped classroom में क्या है teacher facilitate students collaboration सब किसी ने अपना point of view देना है सब कोई खुदी घर से study करके आया है वहां पे अपने issues discuss के जा रहे हैं फिर इसी तरह से students का play assignments student voice teacher instruction ठीक है तो यह था हमारे पास आज का flipped classroom में अब यह देखे इंचार्ज जो है in class वो engage है एक दूसरे से ठीक है यह prepare कर रहा है independently out of class है extend है ठीक इसके साथ ही हम दूसरा जो दूसरी जो technique discuss करना जा रहे हैं वो हमारे पास tactile learning, tactile learning is also known as karnisthetic learning, अब karnisthetic भी थोड़ सा difficult term लग रही हो गया आपको, karnisthetic means learning by doing, means practice, tactile learning takes place through demonstrations and hands-on activities, okay, demonstration पे बेस करते हैं और hands-on activities पे बेस करते हैं, this teaching method also implies to online classrooms, यह online classrooms में भी imply किया जाता है, with the teacher demonstrating an activity and learners practicing simultaneously from their homes, कि teacher जो instruct करता है, वो demonstrate करता है, किसी भी activity को और students जो है वो घर में बैट के वही पे practice कर रहे हैं, और यह best suited है practical subjects के लिए और skills के लिए जहां पे learners उन्हें नीड होती है, उन्हें जरूरत होती है, कि वो develop करें, अपने अंदर construct करें things को, और term जो tactile learning है, basically यह refer करती है, active और collaborative learning को, कि ताके इस तरीके से, जो है, teacher उन्हें instruct करें, और उनकी mistakes को spot किया जाए, correct किया जाए, immediately preventing the learner from developing a wrong technique, okay, तो tactile learning basically है, कि tactile learning is learned by touching and using the hands, it involves touching, holding, poking and squeezing learning materials, तो यह थी definition, अब अगर इसके overview की बात की जाए, तो tactile learning जो है, यह learning style है, जो कि emphasize करता है, physical touch को, और hands on experience को, sorry, यानि movement से physically practice करवाएगा, to comprehend and retain information, यह आज जो है, involve करता है, sense of touch को, ताके वो objects को explore करें, material को manipulate किया जाए, और physical activities के साथ engage किया जाए, ताके वो, उनकी जो learning है, वो enhance हो से के, वो increase हो से के, tactile learning के, अगर हम benefit दिखा जाए, तो, from interactive tasks, जैसे के, building models हो गया, participating in experiments हो गया, या फिर, engaging in role-playing activities, okay, तो, example भी दी हुए है, dinosaur bones big, this is an activity that involves students digging into the ground to uncover dinosaur bones, okay, ताके वो dinosaur के जो bones हैं, उन्हें uncover किया जाए, there are many kids available to purchase, that allows students to use different toy tools, to dig up bones, I break into eggs, and discover cultural structures, some kids also provides reference cards that include about, facts about different dinosaurs, okay, तो, I hope it's clear to all of you, that tactile learning है, क्या basically, कि वो hands on activities पर focus करता है, जबकि फिलिफ्ट classroom में, students on their own, जो है, वो पहले घर से learn करेगा, उसके बाद, जो है, वो, class में जाकर teacher से discuss करेगा, friends से discuss करेगा, I hope it's clear to all of you, thank you very much, Allah Hafiz, channel कर subscribe कीजेगा, video को like कीजेगा, और share कीजेगा,